दोस्तो मैं गौतम सिंग भुखुल कुलासेस में आप सभी का सभागत करता हूँ आज आपके लिए लेकर आए हूँ ITI First Year Drawing 13-12-2021 Drawing Answer Seat दोस्तो इस वीडियो में आपको हम बताएंगे जो 13-12-2021 को एकजाम हुआ है उसके Answer Seat हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में दोस्तो 50 नमबर का आपका Drawing Paper होता है चार क्वेश्चन आया है आपके पेपर में पहला क्वेश्चन है एसक्राइबर और सेंटर पॉंच 60 डिगरी उसके बाद दोसरा क्वेश्चन और तीसरा और चार नमबर क्वेश्चन है पूरे डिटेल से मैं आपको इसमें बताऊंगा देखिए और आप जो है एक्जाम देकर आगए हैं आप Answer Seat अपना मिलाइए कि आप सही बना है या गलती एक नमर कोश्चन आपका दिया हुआ है ड्रा फ्री हैंट ड्राइंग और ए में दिया हुआ है एस्क्राइबर और बी में दिया हुआ है सेंटर पंच जिसका आपको फ्री हैंट दिया हुआ है इसमें बना कर ए में एस्क्राइबर का चितर बनाया गया है और B में आपका center punch दो नुमर question दिया हुआ है आपका draw an ellipse by core center method major axis 80 mm and minor axis 40 mm ये जो आपको ellipse बनाना है इसका major axis दिया है 80 और minor axis दिया है 40 तो इस तरह से आपका ये ellipse बना हुआ है इसको देख लें तिन नमर question आपका दिया हुआ है draw the given cover plate and place the dimension in align system ये जो cover plate दिया हुआ है इसका map जो देना है आपको align system में देना है तो align system में क्या होता है जो horizontal line है उन्हें 36 रिखा इसके उपर लिखते है map और जो vertical line है उसको उपर दाइं और से लिखते है तो इसमें सामने से और दाइं और से इसके map को लिखा आता है उसी के अंसार इसका map लिखा हुआ है चार नमर question आपका दिया हुआ है draw front view, side view and top view in third angle projection of the given object यह जो drawing आपका दिया हुआ है इसका third angle में front, side और top view बनाना है तो यह आपको यह दिया हुआ है बनाकर इसका third angle में view इस view में आपनी एक नमर question आपका दिया हुआ है draw free hand, drawing of A में दिया हुआ है scriber और B में दिया हुआ है center punch जिसका आपको free hand दिया हुआ है इसमें बनाकर A में scriber का चितर बनाया गया है और B में आपका center punch दो नमर question दिया हुआ है आपका draw and ellipse by four center method major axis 80 mm and minor axis 40 mm यह जो आपको ellipse बनाना है इसका major axis दिया है 80 और minor axis दिया है 40 तो इस तरह से आपका यह ellipse बना हुआ है इसको देख लें तिन नमर question आपका दिया हुआ है draw the given cover plate and place the dimension in align system यह जो cover plate दिया हुआ है इसका map जो देना है आपको align system में देना है तो align system में क्या होता है जो horizontal line है इसके उपर लिखते हैं map और जो vertical line है उसको उपर दाइं और से लिखते है तो इसमें सामने से और दाइं और से इसके map को लिखा आता है उसी के अंसार इसका map लिखा हुआ है चार नमर पोश्चन आपका दिया हुआ है तो वीडियो को लाइक कर दीजी और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियें तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस पर देता कि अबले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा थैंक्यू दोस्तों रादे रादे दोस्तों